राम राम जी सभी को, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और मेरी वीडियो देखने में व्यस्त होंगे। तो भाई सुबह उठकर करके जल्दी जल्दी काम मैं कर रही हूँ तन्नू को रेडी। तन्नू को बना रही हूँ कान्हा जी, क्योंकि दो दिन बाद है जन्माष्टमी और हम दो दिन के लिए जा रहे हैं ट्रिप पर, तो मुझे फिर मौका नहीं मिलेगा, इसलिए मैंने ले लिया है यशोदा का गेटअप और तन्नू को बना दिया है कान्हा जी और करके अपने फ़ोटो वीडियो शूट और हम निकल चुके हैं अपने ट्रिप पर। और अब मैं देती हूँ आपको अपनी ट्रिप की जानकारी। भाई हम जा रहे हैं खाटू श्याम धाम और सालासर बालाजी महाराज के दरबार में। तो हम कर रहे हैं अपनी दूसरी गाड़ी का वेट और दूसरी गाड़ी भी आ चुकी है। तो यहाँ किया हमने चाय पानी और चाय पानी करने के बाद फिर से हम निकल चुके हैं अपने सफ़र पर। सफ़र इतना सुहाना था, अब चलते चलते भूख तो लगी आएगी, तो भूख हमें लगी तो हम आ चुके हैं जयपुर वाले रोड पर। ये शाहपुर में पड़ता है हाईवे किंग। हम बैठ चुके हैं अपनी टेबल पर और अब हम करेंगे यहाँ लंच। जी हाँ, लंच करने के बाद ऐसा हो सकता है कि हम फ़ोटो ना बनाएं, वीडियो ना बनाएं। तो भाई लोकेशन इतनी अच्छी थी यहाँ की, मैं सच बता रही हूँ, अगर आपको वीडियो फोटोग्राफी का शौक़ है तो आप यहाँ ज़रूर आइए। खाना तो आपको मिलेगा ही बहुत टेस्टी, साथ में इतनी अच्छी लोकेशन मिलेगी। तो बोलो भाई जय श्री श्याम, हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा। हम पहुंच चुके हैं खाटू श्याम की नगरी में। पहुंचते ही हमने लगवाया तिलक और भाई पापा जी ने भी लगवा लिया है तिलक और दोनों तरफ लिखा लिया है राधे राधे। तो हम जा रहे हैं खाटू श्याम जी के दर्शन के लिए। यहाँ मतलब इस टाइम अब बिल्कुल भी भीड़ नहीं थी। जब हम उसमें आए थे, होली के टाइम आए थे, तो यहाँ बहुत भीड़ थी, लेकिन उस टाइम भी हमारे दर्शन इतने अच्छे हुए थे। मैं फ़र्स्ट टाइम आई थी अपनी फ्रेंड्स के साथ और अब सेकंड टाइम आ रही हूँ अपनी पूरी फैमिली के साथ। जी हाँ, और दर्शन हमारे इतने अच्छे से हुए, बिल्कुल भीड़ नहीं थी, आराम से दर्शन हुए। तो भाई आप भी कर सकते हैं हमारे खाटू श्याम जी के दर्शन। जय श्री श्याम, हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा। तो भाई हमारे दर्शन हो चुके हैं। पापा जी ले रहे हैं यहाँ प्रसाद। प्रसाद लेते ही हमने पापा जी से पूछा यहाँ श्याम कुंड है, हमें उसके भी दर्शन करने हैं। तो पापा हमें लेके जा रहे हैं श्याम कुंड। श्याम कुंड में पहले बताते हैं बहुत पानी था और अब आप देख सकते हैं पानी यहाँ बिल्कुल थोड़ा पानी है, ज़रा सा पानी है। तो उसी में हमने भाई अपने छींटे वीटे लगा लिए और बहुत ही सुंदर ये बना हुआ है। नीचे सीढ़ियों से उतर कर नीचे जाओ, यहाँ जगह जगह बाथरूम भी बने हुए हैं, लेकिन यहाँ मुझे नहाने की कोई सुविधा दिखाई नहीं दी।
और अब हम निकल चुके हैं अपने दूसरे धाम की तरफ, जी हाँ, बालाजी महाराज की तरफ। तो भाई वहाँ पहुँचते पहुँचते हमें हो चुकी थी रात, क्योंकि हम शाम को हमारे दर्शन हुए और हम यहाँ से निकले तो तीन घंटे तकरीबन हमें लग गए। और हमने खाया फिर जाके यहाँ खाना, नहा धो के आ गए हैं, होटल में रुके हैं और नहा धो के आ गए हैं और यहाँ से खाना खा के और फिर भैया हम आराम से जाके सोए, अपने रिलैक्स हुए। तो आप देख सकते हैं सुबह हो चुकी है और हम हैं सालासर में। नहा धो के सभी हो गए हैं रेडी, अब जाएंगे हम दर्शन के लिए और संजोग बना रहा है वीडियो। तो भाई देख सकते हैं कितना अच्छा रूम था। और अगर आपको भी इस रूम के बारे में जानना है, इस होटल के बारे में जानना है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और यहाँ देखिए मम्मी और बच्चे सभी सरित सभी वीडियो फोटो में सभी बहुत बिजी हैं भाई। ऐसा तो होता ही कि बाहर आए हैं तो वीडियोग्राफी फोटोग्राफी करना तो बनता है। ये था रिसेप्शन और ये दिल्ली गेस्ट हाउस के नाम से था। और भाई और इसके बारे में कोई जानकारी आपको चाहिए तो आप कमेंट करके पूछिए। और अब हम निकल चुके हैं होटल से और यहाँ हमने गाड़ी पार्क कर दी है। बहुत बड़ी मूर्ति बाबा की बनी हुई थी यहाँ पे। और अब हम निकल चुके हैं यहाँ से, थोड़े दूर हम जाएंगे नंगे पैर ही। तो भाई गेट नंबर तीन से हमारी एंट्री हुई। मुझे नहीं पता मैं फ़र्स्ट टाइम आई हूँ कि और भी कहीं से होती है। हमने यहीं से एंट्री की। यहाँ भी खूब भीड़ थी और बाबा के जयकारे, बाबा के भजन करते करते हमने अपनी यात्रा पूरी की और करके यहाँ से दर्शन। अब हमें लग गई है भूख, तो नाश्ता करेंगे भाई। सुबह सुबह उठते ही आ गए थे, बस चाय चाय पी थी। तो अब सब खा रहे हैं कचौरी। जी हाँ, और भाई कचौरी खा के और अब हम निकलेंगे घर के लिए। सफ़र हमारा जारी है और रास्ते में हमें दिखा ये दुर्ग है या फिर भाई किला है, पता नहीं। और अब हमारा हो गया है लंच का टाइम। हम इस टाइम है झुंझुनू में और ये रेस्टोरेंट नया ही खुला था, बिल्कुल कोई नहीं था। एक डेढ़ घंटा अपने आराम से रेस्ट किया, अच्छे से खाना वाना खाया और फिर भाई निकल चुके। अब बच्चों को पीना था जूस। अब जूस वाले के पास गए तो देखा कि छोटे-छोटे दो बच्चे ही थे। तो संजोग ने फटाफट फटाफट बोला कि मैं घुमाता हूँ मशीन, आप डालो इसमें मौसमी। और वो मौसमी डालते गए, संजोग ने उनकी हेल्प की। वेरी नाइस। तो भाई बारिश आ गई है, फिर से गाऊंगी सुहाना सफ़र और ये मौसम हंसी। जी हाँ, तो कैसा लगा आपको हमारा आज का व्लॉग? प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और जय श्री श्याम।